तो अगर दोस्तों वेल्कम बैक टो बर यूटुब चैनल थर्टिकल फिजेक्स तो क्रेस्कूर्स की सीरीज को हम आगे बढ़ाते वे आज एक नई टॉपिक के साथ आये हैं इस टॉपिक का नाम है पार्टिकल इन ए बॉक्स वन डी टू डी एंड थ्री बेसिकली अगर मैं इस टॉपिक की बात करूं तो इस टॉपिक में टोटल दो पोर्शन है दो पार्थ है जो की काफी इंपॉर्टेंट है एक्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पहला आपका एनर है तो है सिरफ किस पे अट्रजी औगन वेलियूस में तो आजकी में बिंसकली में ईसकण करसे बाद करेंगे, और उसको किसी दूसरी दूसरी क्लास में अच्छे से से क्या ठीक है टॉपिक की बात करते हैं टॉपिक है हमारा पार्टिकल इन ए बॉक्स 1D 2D & 3D ठीक है उसके बाद अगर हम बात करते हैं फर्स्ट टॉपिक की तो हम बात करेंगे यहां पर किसकी सबसे पहले पार्टिकल्स इन एप प्टिकूलर अनरजी लेबल बाय मल्तिप्लिटी तो देखें यहां पर होता क्या है कि कई सारे बच्चेयों को कई सारे स्ट्रीड़ेंट्स को एक कन्फ्यूजन होती है कि आखिर एफ पर्टिकूलर एनरजी लेवल पे कितने नंबर अफ इलेक्टरॉ हो दे दिया यह फिर आपको क्या दे धि है यह पह दोन दे दिया फोट आपको दूसरा पार्डिकल दे अगर spin 5 by 2 है तो हम समझेंगे कि कितने number of maximum particles इस particular energy level पर entry करेंगे तो इस चीज़ को हम समझेंगे कि आखिर spin से इसका क्या क्या relation है spin का इससे क्या relation है इस चीज़ को क्या समझेंगे अपने आज के second topic मैं समझेंगे अगर मैं ठर्ट की बात करता हूं ठर्ट के वाट इस दीजनदेशी हम दीजनदेशी को समझें कि डीजनदेशी होता क्या है और हाव तो क्या से किया जाता है और अगर मैं आज के fourth topic की बात करता हूं तो fourth topic हमारा क्या है according to above principle आप सोच रहोंगे कि आ रहे हैं आप आप अच्छे समझाओंगा क्यूंकि हमें बताना है कि what is next energy level तो दिक्कत नहीं आएगी पर जैसे आप 2D में जाता है तो 2D में ground state क्या होता है वन कॉमा वन होता है ठीक और समझ रहे हुए और तो इसके बाद यह समझ रहे हो ना अगर हमारा ground state है तो first excited state कौनसे होगी first excited state यह होगी यह फिर यह होगी यह से और इस्टेट कौनसे है ठीक है तो यहाँ पर हम बताएंगे according to above principle what is next energy level आखिर अमारी next energy level कौन से है और फाइनली अगर हम बात करेंगे, आपने कुछ problems को discuss करेंगे, जो problems हमारे previous problems है, जो कि अमेशा मैं कहता हूँ, previous problems क्या है, बहुत ही important factor का काम करती है, तो genu, it gate, net और it jam के कुछ मैंने previous problems उठा रख जो हमें, है तो सबसे पहले हम क्या करते हैं आज कि हमारे फॉर्स वेल्यू करते हैं जो कि क्या है यहां पे एनर्जी आइगन वैल्यूस को समझने के लिए आप क्या करोगे एक बॉक्स बनाऊ ठीक है और इस बॉक्स का लेंद कितना है यह भी जरूरी है ठीक है यह में इसके कितनी हो जाएगी टोटल लेंथ ओ जाएगी इस बात को ध्यान देना है लेंथ का बहुत बड़ा वेक्टर हेगी कोष्ण यह आपर क्या करा था उसने लेंथ आ देगे क्या होगा लेंथ इस लेंथ के वज़े से क्या हो जाएगा पूरा फॉर्मुला चेंज स्क्राइब है इनके सब्सक्राइब मतलब सब्सक्राइब ऐसे लिए तो इस बॉक्स की लेंद कितनी इस बॉक्स की लेंद हो जाते तो यहां पर थोड़ा सा चिंज़ करना था 2A का whole square put करेंगे तो length के यहाँ पर क्या करना आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है अगर length आप ध्यान नहीं देंगे तो क्या होगा आपका answer गलता सकता है चलिए बहुत बढ़िया बहुत अच्छा अब देखें, second अगर मैं बात करता हूँ किसकी N की, तो यहाँ पर N you know very well कि हमेशा किस से सुरूओगा, once है harmonic oscillator में 0 से सुरूओथ harmonic oscillator इस से ज़्यादा important है ठीक है, यह तो important है, पर harmonic oscillator और ज़्यादा important है और harmonic oscillator आपको तभी समझ में आएगा जब आप इसको अच्छे से समझ लेंगे ठीक है, मैं इसको अच्छे समझाओगा, harmonic oscillator को आपको जल्दी में समझा दूँगा ठीक है, क्यों कि जैसे आपको यहाँ समझा रहा हूँ ठीक वही principle, वही सारे technique, वही सारे steps, वहाँ पर भी follow होंगे बस फर्क कितना हो जाएगा, यहाँ पर N equal to 1 से start होगा वहाँ पर N equal to 0 से start होगा, बस इतना जफर्क होने वाला है और कोई बहुत बड़ा changes नहीं आने वाले, एक formula change होगा और कुछ नहीं, ठीक है, तो वहाँ पर हम जादा मैनत नहीं करेंगे, सारी मैनत हम यहाँ पर कर दे है ठीक है, तो अगेन बोलूँगा, आज की class important है, आज की class सिख जाओगे, harmonic accelerator, बच्चों का खेल हो जाएगा ठीक है, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, dot, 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 and so on ठीक है, एक बात आपको और समझने है, यहाँ पर, कि जो यहाँ पर n equal to 1 है, इसे बोला जाता है, ground state, अब गलती से इसे first मत कर देना, क्योंकि जो हमारी, basically अगर मैं quantum physics की बात करता हूँ, या फिर मैं जितनी भी standards books हैं, या जितनी भी professors हैं, वो हमें से n equal to ground state बोलते हैं, ठी परता है, n equal to 1 है, ठीक है, और n equal to 2 के लिए क्या हो जाएगा, first excited state, ठीक है, और n equal to 3 के लिए क्या हो जाएगा, second excited state, और n equal to 4 के लिए क्या हो जाएगा, third excited state, ठीक है, और n equal to 5 के लिए क्या हो जाएगा, four excited state, चलिए, इससे जादा तो खर देगा भी नि, देगा तो आप एक बात और समझाता हूं, n equal to 1 के लिए, ठीक है, वैसे यहां नहीं समझाना था, मेरे को आइगन function में समझाना था, ठीक है, अबर कोई बात नहीं, अगर suppose that एक peak है, ठीक है, एक peak है, तो उस case में n equal to क्या बोला जाएगा, 1 बोला जाएगा, तो यह अगर मुझे एक peak ठीक है, ठीक है, suppose that अगर क्या होता है, मेरे को दो peak दिखाई देते हैं, कुछ इस टाइप से, ठीक है, कुछ इस टाइप से, या फिर ऐसे भी हो सकता है, not compulsory नहीं है कि कुछ ऐसा ही देखे, ठीक है, आपका, मतलब, दो peak होना चाहिए, वो समय आपको energy आइगन function में के लिए, मतलब first excited state है, ठीक है, अगर suppose that in case आपको तीन peak दिखाई देते हैं, तीन peak मतलब यसे, कुछ, एक, दो, तीन, ठीक है, और यह खतम होना, ठीक है, तो इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब यह n equal to 3 है, ठीक है, n equal to 3 का मतलब क्या हो जाएगा, second excited state, तो जितनी peaks दिख high दें आपको, ठीक है, उसका मतलब समझ लेना, वो आपकी क्या n की value है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, one peak मतलब n equal to one, two peak मतलब n equal to two, three peak मतलब n equal to three, तो आपको यह बात क्या करना है, ध्यान दखना है, चलिए, बहुत बढ़िया और बहुत अच्छा, इसमें तो पर कोई गुराई वाले बात हो भी नहीं सकती है, अब बात करते है किसकी, अब बात करते है second b, two d, two dimension में क्या changes आ जाते है, यहाँ पर आपका nx हो जाएगा, और यहाँ इतना फर्क हो जाएगा, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर मैं एक important चीज लिख रहा हूँ क्यों लिख रहा हूँ, मैं आपको आगे समझाँगा, आखिर ऐसा लिखा क्यों है, जब आप problems को deal करेंगे तब आपको समझ में आएगी कि मैंने क्यों कर रहा है, तो a square और यह मैंने क्या करते है, वो है क्या बात की बात है, अभी हम समझेंगे उस सीच को, तो यहाँ पर क उस्काम प्रोटों हो और उसमें के लिए निक्त्रौ ऌिटन और 10 उल चॉच्तु उनकर एक इरी और यह तो इसलिए विरून को यह साथ आचको याद रखना तिके इसलिए तो मास भी क्या होगा मास भी एक्वल होगा ठीक है तो इसलिए यहां पर क्या है यहां पर मैंने क्या कर रहा है यहां इसका मतलब क्या है है अब हमारे पास क्या होगा बॉक्स नहीं होगा रग्ठेंगूलर सफेस होगी उसकी और व्रेथ कितनी बी यह दियान रखने हैं और यह सक्षिस पर है मतलब suppose that length कितनी होती, length होती C, ठीक है, C is a parameter, एक parameter है, ठीक है, जो कौन से axis पे, x axis पे, ठीक है, और suppose that in case, अगर मैं कहाता कि मेरी जो breath हो कितनी है, A है, ठीक है, जो कौन से axis पे है, y axis पे, अगें जो A हो क्या होगा, parameter होगा, तो उस case में देखें, formula क्या बनता, उस case में formula बनता n x, ny, ठीक है, अब देखें, यहाँपर क्या होता, n x square तो ऐसी रहता, upon, अब A की length क्या है, मतलब x की length क्या है, x की slope है, un c square, प्लस, ny square upon, b की length क्या है, b की length है, b की length यहाँँ इक सकते, है, साब-साब दिखाई दे रही है, मतलब y की length क्या है, यहां पर b, तो यहां पर y की length क्या हो जाती, बताइए, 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 तो y की length क्या हो जाती, a, a square, बाकी है क्या, pi square, h square upon 2m, तो ऐसी है आप similar क्या गर देते, इसको लिख देते, ठीक है, तो यहां पर धियान रखनी है, कि अगर मैं nx square रहा हूँ तो यहाँ पर जो length हाईग और खिसकी है X की ही length हाईगी धिक है वो कौन से times आएगा उसकी length आईगी अब देखे इस case में length कितनी थी इस case में length थी y की a तो मैंने हैंgyrae pathways और इस case में y की length कितनी थी y के length b तो यहां पर मैंने क्या लिख दिया b square तो यह बात आपको थोड़ा सा क्या रखना है ध्यान रखना है अगर in case suppose that suppose that ही square plate हो जाता है अगर यह square plate होता है तो square plate का मतलब क्या है अगर इसकी length a है तो इसकी length इसका breadth भी कितना होगा definitely a होगा तो square plate के लिए formula क्या हो जाएगा square plate के लिए आपका formula हो जाएगा e n x n y ठीक है और यह क्या हो जाएगा n x square upon a square plus n y square upon again a square because x की length भी a है और y की length भी कितनी है a है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा a square x के लिए और y के लिए भी क्या हो जाएगा a square यह फॉर्मूला लिखते हो और यह carta ए रियक्ते फॉर्मूला में यह आप तो यह ₹ जो फॉर्मूला में यह फॉर्मूला में क्या है यह a2 और b2 अलग अलग हो अलग हैu तो कभी भी फॉलिख बिए तो यह इस वाले फॉर्मूले को यूज नहीं करेंगे इस वाले फॉर्मूला अपने यह पर यूज हो जाएगा अगर ए और बी दोनों क्या होंगे इक्वल होंगे तो इसमें भी गुराई वाली बात नहीं है अच्छा यह बहुत बढ़ी आगर मैं 3D की बात करता हूं 3D का हो सकता है या क्या क्यों होगा टीक है तो प्लत क्यूब होगा यह फिर आपका क्या होगा इंहां क्य journalism क्या होगा देखो यहां पर प्लकिक खेंगे इस में factor ऌपड गरेंगे तो on minut in the आप क्या होता है वहाव कर सकते हैं mathematics इतनी अच्छी है उसके लिए मैं नहीं कर रहा हूं में जनरल फॉर्मुला लिख रहा हूं ताकि आपको इन फूर्चर क्या हो दिक्कत ना हो तो टोटल तीन जनरल फॉर्मुलास हो गए यह होगी फॉर्मुले इसके बार ठीक है तीनों फॉर्मुला आपको याद होना चाह जिए उसके अलाब और कुछ नहीं तो अच्छा आज सब्सक्राइब क्या था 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 सब्सक्राइब का था नग्या था यह था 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 या था तो D-generacy होता क्या है और आप D-generacy को क्या करते हैं calculate कैसे करते हैं तो पहले समझो D-generacy का मतलब क्या होता है ठीक है तो यहाँ पर आपने समझा matrix भी पढ़ी होगी ठीक है matrix भी पढ़ी होगी अगर मैं matrix की बात करता हूँ तो matrix मैं आप में पढ़ाओगा eigen values तो आप पढ़ते हैं D-generacy eigen values इप ठीक है और जो आइगन values र मलुटे हैं उसको हम क्या दो होती है और जो आइगन values क्या होती है रिपिरेट नहीं होती है उसको मैं क्या बोलता है लैंब्डा 2 equal to 1 ओ लैंडा 3 equal to आया 5, तो इसमें जो आपका डी-जेन्रे सी आएगन वैल्यूव से हो क्या है? 1. और कितनी बार डी-जेनरे हुआ है, मतलब कितनी बार रिपीट हुआ है? 2 बार रिपीट हुआ है, तो इसकी तो उसको बोला जाता है क्या Degeneracy तो number of repeated values को बोला जाता है number of degeneracy तो यह मैं लिख देता हूँ आपको अच्छे समझ में आ जाएगा degeneracy is what degeneracy होता है आपका repeated repeated values तो degeneracy आपका क्या होगा repeated values होगया तो अगर मैं बात करता हूँ number of degeneracy number of number of d generasi number of d generasi क्या होगा बताओ simple सी बात है number of d generasi होगा कि कितनी बार repeat हुआ है how many times या फिर यह कह सकते है number of repeated number of repeated values number of number of repeated values number of repeated values for example lambda 1 equal to 1 lambda 2 equal to 1 lambda 3 equal to 5 तो इसमें जो क्या होगा d generasi क्या होगा 1 1 1 यह तो होगया क्या d generasi ठीक है d generasi आपका क्या होगया 1 होगया number of repeated values कितनी बार repeat हुआ है दो बार repeat हुआ है तो number of number of d generasi कितनी हो जाएगी 2 ठीक है बिन धैसे मैं जैसे यहां पर ठीक सिमिलर क्या है मैं अब देखो में इस बात को समझो और इस camera लिया और चलतु कि यहों डिया कि अग्जङरिक्षक्ट फारो A square और B square करता हूँ, suppose that A is equal to B है, ठीक है, मैं equal to B के लिए case कर रहा हूँ ये, तो मैं direct लिख रहा हूँ, ठीक है, आप लोग direct मत लिखना, ठीक है, तो यहां के हो जाएगा, pi square, h cut square upon 2ma square, ये A क्या है, equal to B है, मतलब length or breadth क्या है, equal है, तो square है, ठीक है, ये square sheet क्या सकते है, square surface बोल सकते है, ठीक है, square box है, तो उस case में क्या है, length or breadth क्या है, दोनों की, same है, तो इसलिए मैंने A square लिखे, otherwise यहां पर A square लिखता, upon A square होता, और upon क्या होता, B square होता, ठीक है, पर चलिए, इसमें भी कोई बुराए वाली बात नहीं है, हमने तो क्या गरना, हमने तो चीजों को ठीक है, अब देखो, क्या होगा, suppose that, अगर मैं बात करता हो, यहां पर, यहां पर मैं बात करता हो, 2,1 की, ठीक है, and, 1,2 की, चलिए, अब देखे, जब मैं 2,1 रखूंगा, तो values क्या आती है, 2,1 पर, 2,1, ठीक है, तो उस case में क्या हो जागा, nx square मतलब 4, plus 1 मतलब 1, ठीक ह नहीं है, 2,ma square, तो finally जो आपका answer आएगा, कितना आजाएगा, 5,pi square, h square upon 2,ma square, ठीक है, चलिए, बहुत बढ़ी है, यहां आगया क्या, आपका equation first कर देते है, ठीक है, ऐसी मैं क्या करूँगा, जैसे मैंने 2,1 को check किया, ठीक है, वैसी 1,2 को check करूँगा, तो जब मैं 1,2 को check करूँगा, तो तब देखो, क्या होगा, उस case में क्या होगा, nx की जगा, आप क्या put करोगे, 1, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, 1 को 1 क्या 1 हो जाएगा, NY के जगा क्या put करोगे 2 क्योंकि हमारा क्या x, y है तो NY के जगा 2 put करेंगे तो उस case में आपको कितना आ जाएगा प्लस 4 ठीक है चलिया कोई बुराई वाली बार नहीं है चलिया हो गया उसके बाद देखो value put करोगे तो finally again ये value कितनी आ जाएगी इसका मतलब ये हुआ कि 2,1 2,1 and 1,2 इन दोनों ही values पे इन दोनों ही values पे जो आपकी क्या आ रही है energy eigen values का amount आ रहा है वो same आ रहा है और वो कितना आ रहा है 5 e naught आप यहाँ पर e naught क्या है e naught मैं आपको बता देता हूँ ground state की energy के बोलते है इसको आपको अच्छे से फिलाल आपको अच्छे से फिलाल आपको इसको मैंने लिख देता कि मुझे थोड़ा थोड़ा सा बड़ा ना लिखना पड़े चलिए बहुत बड़ी है बहुत खोग इसमें भी कोई बुराई वाली बात नहीं है अब देखो क्या होगा है यहाँ पर अब मेरे को हैं साफ साफ दिख रहा है कि इसका मतलब यह हुआ कि इसकी जो डी जनरेसी है डी जनरेसी कितनी हो जाएगी इसकी डी जनरेसी हो जाएगी तो क्यों होगी इसकी degeneracy 2 इसलिए हो जाएगी क्योंकि 2,1 और 1,2 पे equal eigen values मिल रही है मतलब repeated eigen values मिल रही है तो repeated energy eigen values के कारण यहाँ पर 2,1 है और 1,2 है यह हमारे क्या हो जाएगा degenerate हो जाएगा degeneracy हो जाएगी ठीक है और इसकी degeneracy कितनी होगी 2 होगी ठीक है यह doubly degenerate होगा ठीक है और अगर supposed मैं बात करता हूँ 2,2 की और अचा एक बात और एक चीज़ और चेक कर लेना आपको क्या चेक करोगे क्या ऐसा और कोई value है जिस पर 5e0 मिल रहा है देखो 1,2 पर तो मिल गया 5e0 और 2,1 पर भी 5e0 मिल गया क्या ऐसी और कोई भी value है जिस पर 5e0 मिल रहा है तो नहीं आप देखेंगे definitely आप देखेंगे ऐसा कोई भी value नहीं है जिस पर 5e0 और मिल रहा है इन दोनों के अलावा ठीक है तो इसलिए इसके degenerate कितना हो गया 5e0 हो गया ठीक है चलिए यह बात तो आपको फिलियर हो गई अब बहुत हुश्यार हो 18e0 ठीक है तो 2,2 के लिए मैं डिरेक्ट 18e0 लिख रहा हूं तो 18e0 डिरेक्ट लिखने से क्या होगा कि 18e0 के लिए ऐसा कोई और भी value है जहां पर 18e0 मिल रहा है हमें तो आप देखोगे कि 2,2 के अलावा 2,2 के अलावा और कोई भी value नहीं है जो म 1,2 है यह क्या हो जाएगा नॉन 2,3 ठीक है येहां क्या हो जाएगा सिंगल डिजनरेट कुछ नहीं होता है याद रुखना दिमाग में यह डबली डिजनरेट हो गया यहां पर यहां पर एक बात और अब अब देंजनती का मतलब क्या होता है यह निकालते है क्या से मतलब क्या होता है अब टेंजनती की आने से एनर्जी rust पर फर्गणने वाले aJA vrij तो अंदफिशय होता क्या कि मालँ मुझे क्या करना है मुझे ओडार मननानाया ठीक हैज फाइप इन दो पार्ट में डिवाइड होने से क्या फर्क पड़ेगा वह थोड़ी दिर में समझेंगे अब आपके मर्जी है इसको में नाम देते तो 1,2 तो यह अपने आप क्या हो जाएगा 2,1 और आप यह भी कर सकते अगर आप इसको नाम 2,1 देना चाहते तो 2,1 दे अगर ऐसा हो दिवाद ध्यान रखना है कि आखिर डीजनरेट होने से फर्क क्या पड़ा तीक है उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा उसके लिए आपको मुल्टिक्लिसिटी सीखनी पड़ेगी ठीक है कि हाउट टू कल्किलेट दा नंबर ओफ नंबर ओफ पार्टिकल इन पटिक् बात नहीं है तो यह मैं आपको समझाओंगा कि आखिर इसके डबली डीजनरेट होने से क्या फर्क पड़ा तीक है वो अगला टॉपिक समझा दूं उसके बाद आपको मैं समझा दूंगा फिलाल इतनी बात तो आपको समझ में आ गई होगी कि आखिर डीजनरेशी का मतलब क्या होता है अगें डीजनरेशी एक बार और बता देता हूं डीजनरेशी मतलब नमबर ओफ रिपीटेड डिपीटेड वैल्यूस ठीक है या फिर सिंपल सी बासा में आप बोल सकते हैं रिपीटेड एनरजी आइगन वैल्यूस ठीक है तो उसको क्या बोलते है चलिए ऐसे बहुता स्वाही कोई बाद नहीं होता है चलता है इतना तो अच Lights आज के अगर मैं थल टॉपिक की बात करता हूँ तो हमारे थल टॉपिक क्या है थल टॉपिक है कि how many number of particles how many number of particles काफ़ी important तो बच्चे confused रहता है how many number of particles number of particles number of particles in a in a particular particular energy ठीक है एक particular energy level पे कितने number of maximum particles हो सकते है ठीक है तोड़ा correction और कर लेते है how many number of maximum particles maximum करते हैं यहाँ पे how many number of maximum particles in a particular energy level कि एक particular energy level पे कितने number of maximum particles रह सकते हैं कभी 2 होते हैं कभी 4 होते हैं कभी 10 होते हैं कभी 20 होते हैं तो उसके लिए आपको सेखना है कि मल्टिप्लिसिटी मैं इसको दिखा देता हूं ऐस किनी होती है या प्रोटोन की मल्टिप्लिसिटी इतनी होती है या जिसकी स्पिंग इतनी होती है इसकी मुल्टिपलिसिटी कितनी होती ह्यां पर स्पिंग तो और ध्यानत नहीं है कि यह पर्मियोंस इन कोंटम मेकानिक्स दिस तो तैपस पार्टिकल फिर्स ऑर्मियोंस और रुट्ट्वाग्स सब्सक्राइब पर याद रखना कि यह बैलेट नहीं पर बैलेट क्रिफा शॉक्र मेरे उर। लिए ब्लोश्ड सीभी तहें पर घ्रीख के लिए और आपको ध्यान नायց यह जो मैं को क्या लुट के लिए पर मुझे पता है यह बात बताना क्या है बहुत ज़्यादा जरूरी है और यह बात आपको नहीं आएगी तो क्या होगा तो आप क्या करेंगे यार सिरफ उपर-ओबर से रट लेंगे हैं कि बताना चरूए था इसलिए बता रहो नहीं तो मैं डिरेक्ट कुस्टें से शुरू कर देता बड़ मुझे पता कि कई सारे स्टुडेंट्स के सारे डाउट्स के अधा नहीं हो तो आप कुस्टेंस करेंगे ठीक है तो इसलिए कोई बात नहीं आदा एक गंटा पहें 45 सप्रिम पीजिए जिनका स्पीन क्या होता है जिनके स्पीन फ्रेक्शन मतलब 1 x 2 3 x 2 5 x 2 7 x 9 x 2. बहुत बड़ी है बहुत कोग आप सपोज एट सपोज यहां पर में किसकी में स्पेन कितनी है पर 2 है फिक ऑब निकाल हो तो यह स्पेन किसके जाएगा मैं डेरेक्ट कर दे रहा हूं आप बहुत समझदार हैं ठीक है वन बाइट युद्ट के लिए बहुत बढ़ी है बहुत बहुत ऑच्छा थ्री बाइट टू के लिए ऑच्छा बहुत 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 बढ़ी अब तक निखाल सकते हो इसमें बूरा वाली बात नहीं है चलिए अच्छा अब यहां पर क्या है जब आपका मल्टिप्लिसिटी नायक्त थ्यान दखनी है कि इस मल्टिप्लिसिटी को ही बाला जाता है maximum number of particles maximum number of particles particles in a particular in a particular पुरा लिख जेता हूँ मैं particular energy level ठीक है इसमें भी कोई गुड़ाई वाली बात नहीं है इसका मतलब यह हुआ कि अगर आपका particle का spin कितना है 1 by 2 है तो उस case में एक particular energy level में जो maximum number of particles होंगे 2 होंगे 2 से जादा नहीं हो सकते हैं यह बात आपको क्या करना है ध्यान लगना है और अगर spin कितना 3 by 2 है तो उस case में अगर आपका किसे energy level में maximum number of particles होंगे और कितने होंगे 4 होंगे because multiplicity decide करेगा maximum number of particles कितने होंगे अगर in case आपका इस पिन कितना 5 by 2 है तो उस case में maximum number of particles कितने होंगे एक particular energy level पे 6 होंगे और 7 by 2 के case में कितना हो जाएगा 7 by 2 के case में 8 हो जाएगा तो आपके यह बात ध्यान रखनी है कि जो उसकी multiplicity होगी किस के लिए fermions के लिए यह बात भी ध्यान रखनी सिरफ पर्टिकुलर energy level पे maximum कितने number of maximum कितने number of particles entry कर सकते हैं मतलब fermions particles entry कर सकते हैं चलिए अब इसको समझते हैं आखिर कहना क्या चा रहा है यह समझते हैं और अच्छे समझेंगे इतनी जली नहीं छोड़ेंगे इसको जब तक तोड़ेंगे नहीं ठीक है और दूसरा किसमें डिवाइड हुआ था उल्टा भी लिख सकते हो उपन नहीं कोई फर्म नहीं पढ़ता ठीक है चलिए आप देखो यहां पर क्यास की टीजन देशी दोटी सपोस्ट मेरे पास मेरे पास सपोस्ट करो और यहां पर होगा क्या अगर मैं इसमें इस पर्मियों करवाऊंगा तो सबसे यहां पर नहीं पड़ता है ठीक है पर जिसमें भी एंट्री कर वाऊंगा उसको complete लिए अपर फर्यूपने के सबसे पहले थीक है तो सबसे पहले मैं यहां एंट्री कराई एक कर्आई बसारी एक फर्मियों इहां पर आया। दूसरा फर्मियों यहां पर आया थी को चौता फर्मियोन यहां पर चार से ज़ादा पांच में फर्मियोन के अंट्री नहीं हो सकती है क्यों नहीं हो सकती है तो इसके पास बचे कितने है चैए और बचे तो क्या होगा एक, दो, तीन, चार, तीक है, चार इसमें चलेगे, चार इसमें चलेगे, आठ, दो और बचे, अब यह जो और दो बचे है, वो किसमें जाएंगे, अगली energy level पर जाएंगे, ठीक है, next energy level पर इसके entry होगी, चलो बात की बाते, फिलाल तो क्या है, हमारे क्या होगे, दस में से 8 पर इसमें एंटर कर गए, ठीक है, suppose it in case मेरे पास 10 पर इसमें चार्ट करोगे, उसको complete भर देना, ठीक है, बट उससे तो कोई खास फरक नहीं पड़ने आला, फिर भी एक बात बता रहा हूं, ठीक है, तो एक फर्मियों, दो फर्मियों, तीन फर्मियों, चार फर्मियों, मैंने भड़ दी है, अब कितने फर्मियों बचे, 6 फर्मियों से, 6 में से 4 चलेगे, तो कितने 2 फर्मियों बचे, अब ये जो 2 फर्मियों से, वो क्या होगा, डीजनरेटर तो क्या होगा, 2 फर्मियों, एक फर्मियों, दो फर्मियों, देखे, 4 है, और 4 से कम है, पर 4 से ज् मुल्टिप्लिसिटी आई हो, कितने आई है, 4 आई है, ठीक है, किलियर हो रहा है, चलिए, बहुत बढ़े हैं, एक छोड़ा से एजमपल आ लेते हैं, और अच्छे समझ में आ जाएगा, come on, suppose that, perm union का spin, suppose करते हैं, for unm union का spin क्या, 1 by 2 है, अब 1 by 2 spin, जानते हो क्या होता है, electron होता है, चलिए, बहुत बढ़े हैं, बहुत फोट को, इसमें कोई बरा आई बाले बात, नहीं है, अगर आपका है, बहुत बहुत करते हैं, सब् dei axo Кितने उलेक्ट्रों से हमारे पास प्imately पांच उलेक्ट्रोण नहीं हो सकते हैं क्यों कि मल्टिप्ल्टिटी कितनी ऑइए डो आई है एक य। बचान बचा उन्हेंज बंच लेणन का béस घागा अगर् Y इनकेस पाच एलेक्ट्रोन आउकित थीन हैं इसमें को इसप्षक जो ऐसे मतलब यह होता यह पूरा खाली रहता दो के दो यहां चले जाते और यह पूरा खाली रहता तो दिखेंगे दो से ज्यादा एंट्री नहीं कर सकते हैं पर दो से कम दो से कम क्या होता है एक भी हो सकता और जीरो भी हो सकता है ठीक है तो यहां पर यह बात आपको क्या मुल्टिप्लिसिटी से होप सो समझ में आ गई होगी ठीक है यह किसके लिए ता सिर्फ फर्मियों के लिए अगर इन केस पार्टिकल्स आपके बोसोन पार्टिकल्स तब क्या करोगे अब देखो बोसोन पार्टिकल्स में क्या होगा सिर्फ उसके लिए पुनदीष और इस इसको बोलते अक्या अगर इन केस हमारे पार्टिकल्स पार्टिकल्स अब आपके पास दस बोसोन है या फिर बोसोन से फर्क नहीं पड़ता है आपके पास दस बोसोन है या फिर दस लाग बोसोन है या 10 करोर बोसोन है कुछ फर्क पड़ता ही चाहिए आपके प। सबसे बड़ी बात है कि बोसोन ऐसा क्या हुआ कि बोसोन ने n equal to 1 पे entry कर दी जबकि फर्मियों से 1 पे भी जा रहा है 2 पे भी जा रहा है 3 पे भी जा रहा है 4 पे भी जा रहा है 5 पे भी जा रहा है ऐसा क्या हुआ कि भाईया इसका मनुवाफि में ground में ही जाओंगा समझना चाहते है इसको है का है दूझा घते मार्ख भी ऑ्देने करें कभी भी भी बोसुन के एंट्री फस्ट exists्ट luxury नहीं कभी नहीं होगी नहीं दयवर भी सशेड़ेशख सेके बोसोन और वेस्ट करेंगा ग्राउंड में गरेगा असा क्यों हुआ सिखना चाहते हो शिखा दूंगे सिखाना तो नहीं चाहिए था क्रेस कुर्स में डिरेक्ट करना चाहिए था ठीक है सिखा देता हूं कल के दिन यार फिर वो लोग यार सड़ रटा देते हैं बताते को ठीक है तो अच्छे सिखने के लिए कोई बात नहीं अगर दो लेक्षर में डिवाइड होता है यह टॉपिक तो इसमें कोई बुरा वाली बात नहीं आप देखो यहां पर क्या है पर सीखेंगे तोड़ा अच्छे से सीखेंगे तल के दिन या तुम नात मत कड़ा ना मे की आप अप बान के लाट को में मुआ यह चली बात अगर अगर थ्खान रखन है इसमें पोई बुड़ा वाली बात नहीं है अगर वो आप बाव पिंसिबल को ओब करेगा ठीक है तो आप बाव पिंसिबल आपने क्या पड़ओगा 11th क्लास में क्यमिस्ट्री वाला फिजिक्स वाला ने पहले हाँ आसा फिजिसका टीचर देखाऊगे जो कमिस्ट्री यूज़ कर रहा है फिजिक्स सिखाने में ठीक हो इस वीडियो को शेर करो दस लोगों अपने दस दोस्तों को बताओ आपका भी बला उपर वाला कुद करेगा ठीक है चलिए अब देखें यहां पर क्या है आप बाव पिंसिबल क्या बोलता है आप बाव पिंसिबल बोलता है कि सबसे पहले जो इलेक्ट्रों से आप पिंसि पर अब अब देखो चलिए तो पर अब देखो क्या होता है इसका मतलब यह हुआ कि अगर कोई भी कोई भी पारिकल थेक्यों आपका पार्टिकल्स अगर पायल पोई प्यूरान विंथं सोक्राइब से आप वर undoubtedly करना ही पड़ेगा तो अब दो क्षेंदर भार्षिन पर्षियास का गलते हैं वह क्या करते हैंבu क्यों करते हैं आपने पढ़ा दियरेक कें पढ़ते हैं तो अब पिंसेपल को ओब नहीं करता है तो आप पिंसेपल को ओबे खरेगा तो जो आपका बोसोन पार्टिकल आपने पड़ा है क्या करता है पॉली एक्सकुलूजन पिंसिबल और नहीं करता है नहीं करने का मतलब आपव पिंसिबल को और नहीं करेगा तो आपको दिहान रख नहीं है मैं अलग से लिख देता हूं इसको फूर फर्मियोन पार्टिकल अब इससे क्या पता चलता है इससे ये पता चलता है कि अगर पिर में पार्टिकल्स तो मन पर्मियू कोई तो उसके लिए अइनरजी अइनरजी अनेरजी वैलिई बहुत जादा मेंडर पर्मियूस की बात करता हूं सबसे पहले चरी सिखा रहा हूँ कर यह बहुत बढ़े बहुत करते हैं समधे नट होँ तुक्त इसी अगले होता है दो सबसे जादा है इनरजी किसके पास है सबसे जादा इनरजी है पर तो सबसे पहले यहां पर फर्मियों सेंटर करेंगे अब कितने करेंगे मैं इसके मुल्टिप्लिप्लिप्लिप्लिप्लिप्लिप्लिप्लिप्लिप्लिप्लिप्लिप्लिप्लिप्लिप्लिप्लिप्लिप्लिप्लिप्लिप्लिप्लिप्लिप्लिप्लिप्लिप्लिप्लि बचे कितने फश्वार्ट पाँच पाँच के बाद की watch को उसके बाद थोड़ी थी फिर अग्ले आज़ी डंट ब्रहम एंट्रिकषिए और अगला इनर्जी लेबल में सिक्ष्टिन इनोट में करेंगा किन नाइन बचे किसमें चला झाएगा आप कमारा क्राली रहेगा तो यह बात फून कि आपको क्या क्लिर और खेसे तॉक्त आप प्रतिक कि अगर पर फिंसीपर यह फीर जोते हैं फाली पांच जो प्ल्सेद सबसे बड़ा सवाल कि इसका सवाल का जवाब क्या दोगे सबसे इसका सवाल का जवाब क्या दोगे इस सवाल का जवाब भी बहुत सिंपल है सिंपल क्या है कि भाई इस दुनिया में हर कोई सचुरेटेड रहना चाता है इस यूनिवर्स में हर कोई सचुरेटेड रहना चाता है और Saturated मतलब क्या Stable रहना चाता है Stable और इस्टैबिलिटी वो डिरेक्टली परपोर्शनल टो है वन अपन एनर्जी यह भी क्या है यह आपका कौन सा पाट है यू कहन से कि यह क्यमिस्ट्री का पाट है तो इस दुनिया में हर को क्या क्या बता चलता है इंवर्शनल होता है अगर वो एनर्जी के इनवर्शनल होता तो इसका मतलब क्या जिसकी एनर्जी जितनी कम होगी वहाँ पर पाटिकल क्या होगो कि उतना ही ज्यादा सिटेबल होंगे अब यह बताऊ कि पार्टिकल है बोसोण है वो इनौट पर सिटेबल होगा ओनेर्ट पर इस्टेबल होगा कि 25 पर सिटेबल होगा तो इसका मतलब जो क्या होगा हमारे बोसॉण पार्टिकल्स होंगे उनकी स्टैबिलिटी सबसे जादा होगी ग्राउंड इस्टेट में ही होगी तो जितनी जादा के लिए minimum energy level पर अब वो भाइलख हुआ ये कि जो minimum energy level है वह आपकी क्या है ग्राउन इस्टेट है वह ग्राउन स्टेट है एनर्जी हमेसे क्या होती है minimum energy level होती है चलिए यह बात आपको clear हो गई होगी कि जब बिल्कुल साउथ इंडियन मुवी जो इसमें की एंट्री करते हैं लोग ठीक है यह से कम है क्या चलिए इसमें कोई बुराई वाली बात नहीं है अगला और आज का सबसे लाज टॉपिक पढ़ता है कि मुझे लगता निए कि आज नुमेरिकल आएंगे बट कोई बात में अच्छे समझेंगे पॉर्थ और लाज्ट टॉपिक है आज का पॉसिबल बात नुमेरिकल करवाएंगे टिके जो फॉर्थ और लाज्ट टॉपिक है वो यह है कि भाई अब वट इस नेक्स्ट एनर्जी लेवल वट इस अच्छे इसमें आपर होता क्या है लगा है तो भाई हो जाएगा अगली अगली एंटर्जी लेवल कि अगली अगली लेवल का मतलब यह है सबसे ज सबसे ज्यादा most confusion सबसे ज्यादा confusing part सबसे loss Cartman बताता हूं सुए सबसे 1Dika सबसे पहले equals n 3 4 6 7 2 7 सबसे पहली जो एनरजी लेवल होती है ग्राउंड इस्टेट क्या होता है चलिए इसमें कोई बुराई वाली बात नहीं क्योंकि हमेशा किस से स्टार्ट होता है यह वन से होता है ग्राउंड के बाद फर्स्ट एक्साइट इस्टेट क्या होगा फर्स्ट क्या होगा फर्स्ट के बाद अगर पता है तो सेकंड क्या होगा थीक है ऐसे जब मैं 3D के बाद करूंगा तो 3D में we know very well ग्राउंड इस्टेट क्या होता है 1,1,1 सोच नहीं है इसमें तो कोई बुर ठीक है अब यहां पर क्या देखो वन डी में तो कभी टेंशन नहीं ले ना ग्राउंड फर्स सेकंड ठर्ड फॉर फिट सेवन एट नाइन टैन कर दो इसमें कोई उड़ाई वाली बात नहीं है ठीक है अब यहां पर जो सेकंड है इसके बाद यह आता है इसके बाद यह आता है इसके बाद यह आता है जिन्होंने अपर रट रखा है वो आज समझ लो अच्छे से अब देखो यहां पर ऊता क्या है एक्शुलि अगेन मैं आप बात करूं आप बाउप इंसिपल की जो आप कर रहे हो वह कौनसे पाटिकल के लिए करो फर्मियों के लिए करो बोसुन के लिए कभी नहीं करोगे कि बोसुन की एंट्री तो हमेंसा किसमें होती है लोगे स्ट अनेर्जी लेबल पर ड्यू टू हा जो क्या होता है लोगे स्टेट होता है हमेशा याद रतना चलिए इसमें कोई बुराई वाली बात नहीं है आप देखो यहां पर क्या होगा जब मैं फर्मियों की बात करों किसको करते हैं आप बाउप इंसिपल को आप बाउप इंसिपल है वह हमेशा क्या बोलता है कि सब सब्सक्राइब सबसे पहले कॉन करेंगा कंप्लीटी करेंगा यह कहां जाएंगे अब होता क्या है मैं वन डी की बात नहीं कर रहा हूं मैं 2D की बात कर रहा हूं 2D में क्या क्या possibility हो सकते है 1,1 ठीक है इसकी energy में direct लिख रहा हूं 2e0 ठीक है आप कर सकते हो nx square plus ny square pi square h cut square open 2ma square मैं आपे किसकी बात कर रहा हूं square box के बात कर रहा हूं ठीक है square मतलब length or bear दोनों के क्या equal है ठीक है अच्छा 1,2 पे क्या होगा बताओ 1,2 पे 5e0 हो जाएगा nx square plus ny square और e0 क्या होता है pi square h cut square open 2ma square चलिए इसमें कोई गुराई वाली बात नहीं है 1,3 का क्या होगा बताओ 10e0 चलिए 1,4 का क्या होगा बताओ कितना होगा 16 और 17e0 ठीक है 1,5 का क्या होगा लिख लो लिख लो गोई बात नहीं 46e0 चलो बहुत बढ़िया बहुत बहुत अच्छा 2,1 का क्या होगा बताओ 2,1 का हो जाएगा 5e0 ठीक है 2,2 का क्या होगा बताओ 8e0 ठीक है 2,3 का क्या होगा 4 plus 9 कितना हो जाएगा 13e0 चलि बहुत बहुत को बहुत कर सकते हो उसमें कोई बुराय वाली बात नहीं है तो यह हो गया आपका क्या करनेहीं बहुत बटीफाइब सबसे लौइस अनियाल एक चलिए इसको में बोलते और हमेशा रखना दिमांग में रटे लो थीक है विंसे रटने में मता करता हूं और हमेशा नौन दीजन रखना च्शूर्ट सी च्वार्प यहांपर यहां पर भी आ रहा है यह ते अब 5 ते यहां पर यहां पर है आई तो इसको भी मैं क्या बहुनगा this mustre hex excited state उन्हहां पर total दोби फर्सой excited schiddette हो गया है तीख है इसका मतलब ही क्या औगए डब्ली जन्रेट हो गया यह क्या होगे डब्ली डी-डी डी-ड-ड का जो नोटेशन होता होता है जी स्मॉल जी इसके जी कितना हो जाएगा समझेंगे इसको और अच्छे तीक है अच्छा पाइप नॉट के बाद कौने देखो बाई एटी नॉट चलो बहुत बढ़ी है बहुत को बहुत अच्छा यह जो एटी नॉट आप देख रहे हैं ठीक है यह क्या है यह सबसे कम के सबस्क् Good Mac सबस्क्राइगा ठीक है और एटिख टैनि नॉट के वार टैनि नॉट यहां अपर भी तो है यार एंट भी वहागा्ट ग्रोस्कि दो वार यह कौरत другие सबस्क्राइब यहां पर मिल रहा है यहां पर मिल रहा है यहां पर मिल रहा है तो यह क्या था था कॉंसर्ट हो जाएगा अब इसको डहले बना देता हूं इन सबको मिटा के थाकि आपसा और तरह चलिक है बहुत बढ़िया बहुत अच्छे समझे रहो यार चारो अब यहां पर सबसे पहले है आपका क्या दूई नौत थीर चुन में तो पर किया वन कौन पर वन युद्ट ए और 2,1 पर 5 इनोट के बाद क्या है बताओ 8 इनोट कहां मिला 2,2 पर 8 इनोट के बताओ 10 इनोट 10 इनोट कहां पर मिला बताओ 10 इनोट मिला एक तो 1,3 पर और 3,1 पर यह बहुत बड़ी है यह तो मैंने क्या लिख दिया सबसे पहले ग्राउंड बनाऊंगा ठीक है ग्राउंड इसको बना देता हूं बनाओंगा कैसे सबसे पहले ग्राउंड बनाऊंगा इसका अमाँट कितना है यहाँ पर यहां पर यह कितना हो जाएगा एक हो जाएगा क्या 1,2 और एक हो जाएगा 2,1 क्या फर्क पड़ेगा भी थोड़े दिन में सीखेंगे मैं एक्जाम्पल लूँगा ठीक है अब आएगा क्या अगला क्या है एट एक्साइड इस्टेट क्या हो जाएगा एट इनोट एट इनोट क्या है ठीक है और एट इनोट क्या है मतलब एक रजयरा तेक है तन इनोट क्या है अगें यहाँ पर・डी जिर्यट में बसक्ञार में एक क्या है 1,3 और एक क्या 3,1 तो यह में क्या करते हैं तो 1,3 और 3,1 ठीक है अब मैं एक example लगता हूं छोटा सा ठीक है वह example क्या है सब्सक्रते हैं हमारे पास कितने electrons है हमारे पास 11 electrons है 11 electrons है सबसे पहले electron किसमें entry करेगा ground में according to above principle तो 2 electrons इसमें 2 क्यों क्यों कि इसकी multiplicity कितनी है 2 है तो maximum 2 ही entry कर सकता है 2 से ज्यादा नहीं ठीक है उसके फरस्ट में कितना आएगा देखो फरस्ट में भी दो हैगा पर यहां पर डबली डिजन रेट है इसका सबसे पहले करना है सबसे पहले फिल करना ही पड़ेगा ठीक है फिर करेंगे ऐसे fermitions को आप 10 घगांगे दो सबसे फिर दो इसे फिर दो इस ने फिर दो इसमें फिर दो इसमें आदो अब जो बच्चा isn't 8 टमर्डों झेंट ऐन जब तक 2 ख्यां यह कंप्रीटी फिल नहीं हो जाता है तब तक अगले में तो अगले में इलेक्ट्रों सेंट्री नहीं कर पाते हैं तो यह बात तो होगे कि हमारी थोड़ी सी यह विद्धिव पार्टिकल इन एबॉक्स बंडी 2D वह बात करते हैं यहां पर मैंने क्या क्या हो जाएगा इस इकल टू इस इकल टू सी तो यहां पर यहां पर को बुराइब बात नहीं है चलिए बहुत बढ़ी हो बहुत को अब देखें यहां पर डिर्चि देखेंगे तो सबस्क्राणक की बात निज्फी हमेसा क्या होता है वहां थी प्रिविय Lizard कुछ सब्सक्राइब चलिए बात करता हूं चलिए इसके जते के बात करूंगा क्रलँ गर करूंगishment जाएगा 3E0 3E0 चलिए बहुत बढ़े बहुत को मिनिमम एनर्जी जो 3D में होगी वो 3E0 होगा और E0 is what E0 is here ठीक है E0 is Pi square 2MA2 चलिए बहुत बढ़े बहुत को विसमें कोई बुराई वाली बार नहीं है अब देखें मैं यहां पर A को क्या करता हूं करता हूं और क्या करूंगा 1 fix होगा 1 2 एक तो यह आएगा देखो आपका ठीक है दूसरा क्या होगा वन अगें फिक से 2 1 चलिए बहुत बढ़े बहुत को इसमें कोई बुराई वाली बात नहीं है चलिए उसके बाद देखो क्या होगा 1 fix हो गया अब क्या होगा 2 fix करता हूं 2 2 fix करके 1,1 चलिए बहुत बढ़े है अब जब मैं इसको इंटरचेंज करूं तो कोई खास फर्क नहीं पढ़ने वाला है तो इसकी वैल्यू कितनी आजाएगी 1 प्लस 1 और प्लस 4 कितना हो जागा 6 इनोट चलिए बहुत बढ़े है बहुत कुग इसमें कोई गुराई वाली 3 कि हो जाएगी क्योंकि 3 तीन उसके लिए कि तीन वेल्यू के लिए 1 1 2 1 2 1 2 1 1 1 के लिए यह वेल्यू क्या हो रहा है चीन रिपीट हो रहा है यह क्या हो जाएगा ट्रिपल डी जनरेट हो जाएगा चाए एक बात और यहां पे इस थाफ शाफ दिख रहा है MINIMUM ENERGY GROUND STATE अब अगली energy हमें ऐसी देखनी है जो 3 e naught से तो ज़्यादा हो और बाकियों से कम हो तो देखे बाकियों 3 e naught से ज़्यादा कौन होता है 4 e naught, 5 e naught, 6 e naught तो देखे 6 e naught तो हमें मिल गया 6 e naught हमें मिल गया पर क्या ऐसी nx,ny और nz की ऐसी भी कोई value है कि आपको 4 e naught दे या फिर 5 e naught दे हो सकता है याद रखना आपको nx,ny,nz है वो कभी भी 0 नहीं हो सकता है तो मैं आगर करता हो तो देखो क्या बनेगा 1,1,2 इससे चोटा arrangement में नहीं बन सकता है इसके बाद इससे च a is equal to b is equal to c होगा इसके इसके लिए 4 e net कोई energy नहीं होगी और इसके इसके लिए 5 e naught कोई energy नहीं होगी डिरेक्ट आपका ground state के बाद मैं बना देता हूं यहां पर ground state है जो ठीक है और यह ग्राउंड state के बाद क्या आएगा आपका डिरेक्ट यहां पर आ जाएगा 6 e naught ठीक है और यह जो 6 e naught देख रहा हो ना यह 6 e naught क्या होगा आपका first excited state होगा क्या होगा फस्ट excited state ठीक है और कितने पार्स में डिवाइट होगा एक दो 3 है यह क्या है एक दो किन सी नोर्ट प्रेसी अपका महन हो तो मुझ भी नाम से नाम veterans कर्क शब्रों अनोट से तो क्या होना चहें ज्यादा होना चहें बाकियों से कम होना चहें तो 7-0 है एक 19-0 होगा Lazarus थिया और भॉत भॉत को see कोषिकशी होली है चलिए उसके बाद 1, 2, 2 भी हो सकता है देखते हैं जो कम होगा वो ही होगा या फिर 2, 2, 2 भी हो सकता देखो जब मैं इसको solve करूँगा तो 1, 1 प्लस 9 कितना हो जाएगा 11 E naught चलिए बहुत बढ़े है मैंने कुछ नहीं करा NX के जगा 1, NY के जगा 1 और NZ के जगा 3 रख दिया यह बहुत बढ़ी है और इसको करोगे तो 8 और यह तो ज़्यादा या जगा चलिए इसको अटाओ इसको कुछ करना ही नहीं कर लेता है 2, 2, 2, 4, 4, 8 फो आप देखो यहां पर यह बात आप देख सकते हैं कि अगर मैं अगली है है और 1, 2, 1, 5, 2, 3 और 3 अपक्वा कर देख सकते हृत के नहीं है मैं थोड़ा से क्या करता हूं इसकी जनरेशी रखता हूं कितनी आईगि तो 1,2,2 हम इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ 2,1,2 चलिए बहुत बढ़े बहुत को यह फिर में इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ इसमें कोई बुराही भाली बात नहीं है इसके इलाबा क्यों together कोई और रहन बन रहा है यह में नहीं है यहां पर यहां पर करना स्भी से पता चलिए को आप देखर यहां पर क्या है यहां पर आपको क्या करना है सब्सक्राइब तो सबसे पहले जो एक्टरोन किसमें जाएंगे सबसे मिनीमम मतलब ग्राउंड में जाएंगे तोटल मेरे पास ग्यार है तो अगले दो किसमें जाएंगे जाएंगे तो पहले इसको क्प्लेट्ली कर दूँ चार शेच साथ और है तो यही कंप्लेट्ली क्लीड नहीं हो रहा है क्यूंकि अगले में जाएंगे एगले में नहीं चलिए तो ऐसी आपको क्या करना है इलेक्ट्रोंस प्रक्रॉम्हों ठीट्न मिन ह्को पिल स्टू मोर इस्टेबिलिटी के लिए ठीक है चलिए आज की लेक्चर को फिला रहे हैं खतम करते हैं मिलते हैं नहीं लेक्चर में तब तक के लिए बाई बाई टाटा और शी